Hello student, this is Lomas Gandhi. Welcome to our YouTube channel Let's Learn From Home. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 9th का पहला चैप्टर और इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इंट्रोडक्शन ऑफ मोशन को देखेंगे। हम लोग ये समझेंगे कि कब किस ऑब्जेक्ट को मोशन में कहा जा सकता है और कब कौन सा ऑब्जेक्ट मोशन में होगा या नहीं होगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो, होता क्या है कि जब भी मान लो हम, हम लोग चल रहे होते हैं, रन कर रहे होते हों, तो हम क्या देखते हैं, या जब हमने मान लो एक गेंद को ऊपर फेंका या सामने कहीं फेंका फेंका तो वो कितने डिस्टेंस तक जाता है, इसको कैसे समझें। तो इसी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस रिला मतलब क्वेश्चंस अराइज होते हैं, उन सारे क्वेश्चन का आंसर हम लोग इस चैप्टर में ढूंढने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो देखो, एक दो बातें और भी आपको ख्याल में रखनी है कि इस चैप्टर का जो मेन पर्पस है, हम लोग ये सीखने की कोशिश करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए कौन-कौन से वर्ड टर्म्स हमें यूज़ करने हैं और उस टर्म का डेफिनेशन क्या है, उनको समझेंगे और साथ ही साथ हम लोग उसके एप्लीकेशन को भी देखेंगे। यहाँ पे बिल्कुल ही इस बातों पे इस चैप्टर में डिस्कस नहीं होगा कि उस तरह के मोशन के काउज क्या है। कोई भी पार्टिकल उस तरह का मोशन, जो पर्टिकुलर टाइप का मोशन हम लोग देखेंगे, वो उस तरह का मोशन वो पर्टिकुलर पार्टिकल क्यों परफॉर्म करेगा। कहने का मतलब ये हुआ कि हम लोग इस चैप्टर में काउज ऑफ मोशन को डिस्कस नहीं करने वाले हैं। क्लियर है? तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। ऐसे भी आपको ये पता होना चाहिए कि काइनेमेटिक्स में नहीं पता है तो हम आपको बता रहे हैं कि एक ऐसा ब्रांच Physics का जिसमें हम लोग सिर्फ मोशन के बारे में पढ़ते हैं, उनके काउज को नहीं। मोशन को पढ़ना है बिना उसके काउज को जाने। ठीक है, इस Physics के ब्रांच को हम लोग काइनेमेटिक्स कहते हैं। ठीक है, काइनेमेटिक्स में हम लोग क्या पढ़ते हैं, मोशन कैसे कैसे होते हैं, पार्टिकल उस टाइप का किस किस टाइप का मोशन परफॉर्म करता है, तो उसको हम लोग काइनेमेटिक्स में पढ़ते हैं। हाँ, अब ऑब्जेक्ट उस तरह का मोशन क्यों परफॉर्म करता है, उसके क्या काउजेज हैं, उसे हम लोग जैसे आपको लॉज ऑफ मोशन हो गया, नहीं, उनमें पढ़ते हैं। ठीक है, फिलहाल आपको काइनेमेटिक्स में सिर्फ मोशन, टाइप्स ऑफ मोशन, उसकी स्टडी करनी है, उनके काउज को नहीं देखना है। ठीक है, काउज हम लोग force and laws of motion जो अगला चैप्टर है उसमें समझेंगे कि उस तरह का पर्टिकुलर कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन क्यों परफॉर्म करता है। ठीक है, चलिए मोशन को समझने की कोशिश करते हैं। इसके लिए हम एक सिचुएशन कंसीडर कर रहे हैं। इस सिचुएशन में जैसे मान लीजिए एक बस है, बस पे कुछ पैसेंजर हैं और वो बस मूव कर रही है, ठीक है। बस पे कुछ पैसेंजर बैठे हुए हैं और वो बस किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है, मोशन में है बस। और मान लो कहीं बाहर में एक लड़का रोड के साइड में खड़ा है, तो हमने यहाँ पे दो पैसेंजर को कंसिडर किया है हमने, ए और बी, जो बस के अंदर बैठा हुआ है, बस मूविंग बस के अंदर बैठा हुआ है, और तीसरा हमने एक ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कह सकते हैं, एक आदमी, एक पर्सन हमने साइड में कहीं रोड के साइड में खड़ा है, वो उनको कंसिडर कर रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे ये आता है कि अगर मान लो ए से पूछा जाए कि, कि बी का क्या हाल है, हाल का मतलब यहाँ पे हुआ कि बी रेस्ट में है कि मोशन में है, ठीक है। तो ए बोलेगा बी रेस्ट में है, बस के रिस्पेक्ट में या खुद के रिस्पेक्ट में। उसी तरह से अगर बी से पूछा जाए कि ए रेस्ट में है कि मोशन में है, तो ए रेस्ट में कहेगा बी, क्योंकि बी से ए अपने पोजीशन में कोई चेंज नहीं ला रहा है। मतलब जहाँ पे बी के सामने वाले चेयर पे मान लो ए बैठा हुआ है, तो कुछ टाइम बाद भी मूविंग बस के अंदर कुछ टाइम बाद ए वहीं पे है जहाँ पे कुछ देर पहले था। तो इसका मतलब बी को वो मूव करते हुए नहीं देखा, इसलिए बी ने ए को रेस्ट में कहा। तो ए रेस्ट में होगा बी के रिस्पेक्ट में या तो बस के रिस्पेक्ट में। उसी तरह से बी ए के रिस्पेक्ट में या बी के रिस्पेक्ट में रेस्ट में होगा। ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब अगर यही चीज़ सी से पूछा जाए, जो तीसरा ऑब्जेक्ट है जो रोड के साइड में खड़ा है, तो वो कहेगा कि भाई बस तो मूव कर रही है और बस में हर, बैठा हर पैसेंजर मूव कर रहा है, तो ए मूव कर रहा है, बी मूव कर रहा है, क्योंकि वो बस में बैठा हुआ है और बस उसे मूव करते हुए लगेगा, इसलिए वो ए बी और बस सबको मूव में कहेगा, मोशन में कहेगा। तो यहाँ पे कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाती है कि कभी सर ए रेस्ट में हो जाता है, फिर कभी आप बोल रहे हैं कि बी जो है वो या ए मोशन में है। तो हम ये पता कैसे करें कि कौन सा ऑब्जेक्ट कब रेस्ट में होगा और वो कब मोशन में होगा। तो इसी सिचुएशन से आपको इसका क्लू मिल जाता है कि हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को कब रेस्ट में और कब मोशन में कहेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ से ये चीज़ें समझ में आती है कि जैसे ही जब ए ने जब ए ने बी को कहा कि तुम रेस्ट में हो, तो आखिर ए किस बेसिस पे बी को रेस्ट में कह रहा है। तो यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि ए रेस्ट का मतलब ये होता है कि सामने वाला जो आदमी है, सामने वाले ऑब्जेक्ट जो हैं वो आपके रिस्पेक्ट में, ठीक है, आप उसे मूव करते हुए ना देखें, तभी तो आप सामने वाले ऑब्जेक्ट को रेस्ट में कहेंगे। तो इसका मतलब जब ए बी ए के सामने वाले सीट पे मान लो बी बैठा हुआ है, तो बी मूव नहीं कर रहा था, कहने का मतलब ये हुआ कि बी ने अपनी पोजीशन को वहाँ से बदला नहीं। अगर वो बस के अंदर दौड़ता तो ए बी को मोशन में कहता, लेकिन वो बस के अंदर सामने वाली सीट पे एकदम चुपचाप बैठा हुआ है।
तो बी ने अपनी पोजीशन को नहीं बदला, किसके रिस्पेक्ट में, ए के रिस्पेक्ट में या बस के रिस्पेक्ट में, इसलिए बी रेस्ट में है। उसी तरह से बी के रिस्पेक्ट में भी ए ने अपनी पोजीशन में कोई चेंजेज नहीं करी, तो इसलिए बी के रिस्पेक्ट में ए रेस्ट में होगा। लेकिन अगर बात हम लोग सी की करें तो सी के रिस्पेक्ट में क्या हुआ है, यहाँ पे ये चीज़ें देखो, तो सी के रिस्पेक्ट में क्या हुआ है कि सी ने देखा कि ए भी मूव कर रहा है, इसलिए ए में ए मोशन में होगा, बी भी मूव कर रहा है इसलिए बी मोशन में होगा, बस भी मूव कर रही है इसलिए मोशन, बस भी मोशन में होगा। क्लियर है? तो ये चीज़ें होती है। तो यहाँ से ये क्लू मिल जाता है हमें कि कब किस ऑब्जेक्ट को रेस्ट में और कब किस ऑब्जेक्ट को मोशन में कहेंगे। ठीक है, इसी तरह का एक दूसरा एग्जाम्पल भी होता है अर्थ और मून के केस में। अगर आपसे ये पूछा जाए कि आप अर्थ पे मान लो चेयर पे बैठे हुए हैं तो आप रेस्ट में हैं कि मोशन में हैं, नहीं कह सकते। अर्थ पे कोई चेयर पे बैठा हुआ आदमी रेस्ट में है कि मोशन में है, ये तभी कहना पॉसिबल होगा जब किसके रिस्पेक्ट में आपसे पूछा जाए। ठीक है, किसके अर्थ पे कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी आदमी जब चेयर पे बैठा हुआ होगा तो वो अर्थ के रिस्पेक्ट में रेस्ट में हुआ, लेकिन अगर मून पे बैठा हुआ आदमी उस अर्थ पे बैठे हुए आदमी को अगर देखे तो वो उसे मोशन में कहेगा। वजह क्या है? वजह ये है कि मून अर्थ को घूमते हुए देखेगा, मतलब मून पे जो बैठा हुआ आदमी है वो अर्थ को रोटेट करता हुआ देखेगा। ठीक है, जबकि मून खुद भी रोटेट कर रहा होता है, जो भी हो फिलहाल, लेकिन मून पे बैठा हुआ आदमी अर्थ को घूमता हुआ देखेगा। तो अर्थ पे जितनी भी चीज़ें होंगी, चाहे वो रुकी हुई हो या रेस्ट या मोशन में हो या मूव कर रही हो, सारी चीज़ें मून पे बैठे हुए आदमी को मूव करते हुए लगेगा। इसीलिए मून के रिस्पेक्ट में अर्थ पे तमाम चीज़ें, चाहे वो रेस्ट में हो या मोशन में हो, वो मोशन में होगा। ठीक है, लेकिन अर्थ के रिस्पेक्ट में जो चीज़ें रुकी हुई है वो रेस्ट में होगी। जैसे कोई बैठा हुआ आदमी अर्थ के रिस्पेक्ट में रेस्ट में होगा, लेकिन वही मून के रिस्पेक्ट में मोशन में हुआ। तो एक ही ऑब्जेक्ट का पोजीशन, एक ही ऑब्जेक्ट को आप अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से, अलग अलग रेफरेंस पॉइंट से किसी के रिस्पेक्ट में आप रेस्ट में भी कह सकते हैं, फिर दूसरे के रिस्पेक्ट में मोशन में कह सकते हैं। तो कौन सा ऑब्जेक्ट रेस्ट में होगा या मोशन में होगा, इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपको किसके रिस्पेक्ट में कहना है, तभी हम लोग ये डिसाइड कर पाएंगे कि कोई भी ऑब्जेक्ट मूव कर रहा होता है या रेस्ट में होता है। क्लियर है? तो यहाँ से हमें डेफिनेशन मिल जाता है, डेफिनेशन का क्लू मिल जाता है कि जब कोई ऑब्जेक्ट अपना पोजीशन नहीं बदलेगा, चेंज नहीं करेगा सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में, वही किसके रिस्पेक्ट में, तो जिसके भी रिस्पेक्ट में कोई भी ऑब्जेक्ट अपना पोजीशन नहीं बदलेगा उस ऑब्जेक्ट को उसके रिस्पेक्ट में हम लोग रेस्ट में कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए पिछला बस वाला सिचुएशन पे आ जाइए। बस वाले सिचुएशन में ए के रिस्पेक्ट में बी रेस्ट में है, क्योंकि ए के रिस्पेक्ट में बी ने अपना पोजीशन नहीं बदला, इसलिए ए के रिस्पेक्ट में बी रेस्ट में है। उसी तरह से अगर बी को पूछा जाए तो बी के रिस्पेक्ट में ए भी मोशन रेस्ट में है। क्यों? क्योंकि बी के रिस्पेक्ट में ए ने भी अपना पोजीशन नहीं बदला है। ठीक है, तो आपको बस ध्यान में ये रखना है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को रेस्ट में तब कहा जा सकता है जब वो सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में अपने पोजीशन में कोई भी चेंज, किसी भी तरह का पोजीशन में चेंज ना लाए तो वो रेस्ट में होगा। क्लियर है? अब यहाँ से मोशन को समझ लेते हैं। मोशन में क्या होगा? पोजीशन का चेंज होगा। जब कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन में लगातार चेंज कर रहे कर रहा होगा, जब कोई भी ऑब्जेक्ट अपने पोजीशन में लगातार चेंज कर रहा होगा तो उसे मोशन में कहा जा सकता है। सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में पोजीशन में चेंज होगा सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में। चलिए एग्जाम्पल से ही, वही पुराने वाले एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर सी के रिस्पेक्ट में पूछा जाए ए का क्या हाल है, तो सी के रिस्पेक्ट में ए अपना पोजीशन बदल रहा है, क्योंकि बस मूव कर रही है और बस में बैठा हुआ आदमी भी बस के साथ जा रहा है, तो सी देखेगा कि ए ने अपना पोजीशन बदला है, जैसे जैसे टाइम बीता तो सी के रिस्पेक्ट में ए का पोजीशन बदला। पहले ए जहाँ पे था अब वो ए वहाँ पे नहीं है, इसीलिए ए को वो मोशन में कहेगा। उसी तरह से वो बी को मोशन में कहेगा। ठीक है, क्योंकि सी के रिस्पेक्ट में ए और बी जो भी हो उसने अपना पोजीशन चेंज करा है। ठीक है, इसलिए ए बी सी के रिस्पेक्ट में मोशन में होगा। तो आपको बस ख्याल मोशन के लिए ये रखना है कि सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में, यहाँ पे सराउंडिंग कौन बन गया, सी बन गया। सराउंडिंग जिसके रिस्पेक्ट में, तो सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में अगर कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी कोई भी बॉडी हो, अगर वो अपना पोजीशन बदल रहा है, कंटिन्यूसली चेंज कर रहा होता है, तो उस ऑब्जेक्ट को हम लोग मोशन में कहेंगे। और सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में अगर कोई ऑब्जेक्ट अपना पोजीशन नहीं बदलेगा तो उसे हम लोग रेस्ट में कहेंगे। तो रेस्ट और मोशन का यहाँ पे डेफिनेशन क्लियर हो गया होगा आपको। ठीक है, अब देखो यहाँ पे सराउंडिंग को लेके कुछ कंफ्यूजन रह जाती है कि क्या एक्चुअल मीनिंग सराउंडिंग का क्या है। सराउंडिंग में हम लोग जैसे सराउंडिंग की बात जैसे ही हम बोलते हैं तो आसपास तुम्हें एयर, प्लांट नहीं तो आसपास की बिल्डिंग्स, ये सब सारी चीज़ें दिमाग में आने लगती है। तो हम लोग सराउंडिंग का यहाँ पे टेक्निकल मीनिंग क्या है, तो सराउंडिंग का मतलब यहाँ पे ये है कि जितनी भी ऑब्जेक्ट है, चाहे वो बिल्डिंग हो, प्लांट हो, कोई भी चीज़ जो रुकी हुई है, स्टेशनरी है, रुका हुआ है, मूव नहीं कर रहा होता है, उसको हम लोग इस सराउंडिंग्स मान के चलेंगे। यानी कि जो भी बॉडी रेस्ट में होगा वो सराउंडिंग आप उसे कंसीडर कर सकते हैं। ऐसे मूविंग ऑब्जेक्ट को भी आप सराउंडिंग ले सकते हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में नहीं है, तो हम लोग जो ऑब्जेक्ट रेस्ट में है उसी को सराउंडिंग बनाएंगे। जैसे कि इस सिचुएशन में अगर ये आदमी सी, लड़का सी अगर दौड़ रहा होता है, दौड़ रहा होता तो फिर बड़ा मुश्किल सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हो जाता, किसी को रेस्ट में किसी को मोशन में कहना। इस पे भी हम लोग डिस्कस करेंगे आगे।
ठीक है, तो सराउंडिंग मतलब कोई भी फिक्स पॉइंट, कोई भी फिक्स पॉइंट सराउंडिंग हो जाएगा। नहीं, कोई भी फिक्स पॉइंट हमारे आसपास किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट के लिए सामने वाला अगर कोई पॉइंट फिक्स है, जैसे मान लीजिए आप दौड़ रहे हैं और रोड के साइड में एक पोल गड़ा हुआ है, तो पोल क्या हो गया, फिक्स पॉइंट, मतलब वो हो गया सराउंडिंग आपका, तो उसे रेफरेंस पॉइंट भी आप कह सकते हैं। ठीक है, रेफरेंस पॉइंट का मतलब हो गया हो गया कि किसके रिस्पेक्ट में, रेफरेंस तो बताना पड़ेगा ना, तभी तो आप रेस्ट और मोशन को बता पाएंगे जब तक कोई रेफरेंस पॉइंट आपके पास ना हो। तो ध्यान में आपको रेफरेंस पॉइंट को लेके क्या रखना है कि ये हमेशा रेस्ट में होगा, हमारे सिलेबस में रेफरेंस पॉइंट हमेशा रेस्ट में, रेस्ट वाला लेना है। ठीक है, दूसरा ये फिक्स्ड होगा, कोई किसी भी ऐसा नहीं कि हम लोग यहाँ पे अभी रेफरेंस पॉइंट यहाँ पे मान लिए फिर कुछ देर बाद रेफरेंस पॉइंट का चेंज कर दिए, नहीं, रेफरेंस पॉइंट को फिक्स कर देना है पहले, रेस्ट और मोशन को बताने से पहले। जैसे आपने ट्री, पोल, पर्सन, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको आप रेफरेंस पॉइंट मान सकते हैं। बिल्डिंग को रेफरेंस पॉइंट नहीं मानेंगे, कोई भी प्लेटफॉर्म होगा उसको रेफरेंस पॉइंट नहीं माना जाएगा। एक वो जो ऑब्जेक्ट होंगे ना जिनका साइज थोड़ा ज़्यादा होगा उसको हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे, उस पर हम लोग फिर से अगले वीडियो, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर वो सब क्वेश्चन वगैरह आएंगे तो उस पर हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे पॉइंट का मतलब होता है छोटा सा चीज़ें, जैसे पतली सी पोल, आदमी, जो तब जिसका कोई ज़्यादा, जैसे कि मान लो प्लेटफॉर्म एक किलोमीटर का होता है, कभी भी ट्री आपने एक किलोमीटर बड़ा या चौड़ा देखा है क्या, पोल आपने एक मीटर चौड़ा देखा है क्या, लंबे तो होते हैं, चौड़े देखे हैं क्या, नहीं। तो इसीलिए हम लोग छोटी छोटी चीज़ें जिसका कोई डायमेंशन खास नहीं होता है, जिसकी लंबाई कुछ, सॉरी, जिसका थिकनेस टाइप थोड़ा ज़्यादा नहीं होता है, उसको हम लोग रेफरेंस पॉइंट मान लेते हैं, छोटा सा चीज़। ठीक है, मूविंग ऑब्जेक्ट उसको क्रॉस करने में कोई ज़्यादा टाइम ना ले, उसको आप रेफरेंस पॉइंट मान सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग इसी रेफरेंस पॉइंट को फ्रेम ऑफ रेफरेंस भी कहते हैं, मतलब देखने का नज़रिया, एक कहते हैं ना कि सामने वाले ऑब्जेक्ट को किस नज़रिए से आप देख रहे हैं, तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है। और हम लोग जो अभी बात कर रहे हैं कि हमारा जो रेफरेंस पॉइंट होगा वो रेस्ट में होगा, उसी इस तरह के रेफरेंस पॉइंट को हम लोग इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहते हैं या इनर्शियल रेफरेंस पॉइंट कहते हैं, जो रेस्ट में होता है। अब है कि जो मूविंग करता हुआ रेफरेंस पॉइंट होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, रेफरेंस पॉइंट मान लीजिए हमने मूविंग करता हुआ ले लिया, वैसे आपको कभी सिलेबस में ऐसा नहीं आएगा, ना सिलेबस में ना आपको पढ़ना है कि मूविंग करता हुआ रेफरेंस पॉइंट आपको कंसिडर करना है। हाँ, जब आप Physics में हायर स्टडी के लिए जाइएगा तो हो सकता है कि आपको ये पढ़ने का मौका मिले कि आपको मूविंग रेफरेंस पॉइंट कंसिडर करना है। फिलहाल आपको एकदम टेंशन फ्री लेना है कि आपका जो भी फ्रेम होगा वो रुका हुआ होगा, इनर्शियल होगा। Non inertial frame of reference हमें पढ़ना ही नहीं है। ठीक है, जो मूविंग फ्रेम होगा वो हमें पढ़ना ही नहीं है। क्लियर है? वैसे मूविंग फ्रेम को हम लोग एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक खुली ट्रक है, ट्रक पे एक आदमी बैठा हुआ है आराम से, कोई दिक्कत नहीं, ट्रक मूव कर रही होती है। ठीक है, मान लीजिए रोड के साइड में एक पेड़ है, जैसे आप बस में बैठे रहते हैं तो आपको लगता है कि रोड में जो साइड, रोड के साइड में जो पेड़ होती है वो मूव कर रही होती है, जबकि मूव कौन कर रहा होता है, हम। लेकिन हमने तो खुद को रेफरेंस माना है, मेरे रिस्पेक्ट में पेड़ मूव कर रहा होता है। तो यहाँ पे जो फ्रेम आता है मूविंग फ्रेम हो गया ना, क्योंकि आप बस के अंदर हैं, एक्चुअल में तो आप मूव कर रहे हैं। तो इस केस में हम लोग जो फ्रेम सेलेक्ट करते कर रहे होते हैं, इसी फ्रेम का non inertial frame of reference नाम होता है। तो यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट हमें, जो ऑब्जेक्ट रुकी हुई होती है, एक्चुअल में चल तो हम रहे होते हैं, लेकिन रुकी हुई ऑब्जेक्ट मूव करती हुई दिखती है हमें, तो इसे इस तरह के फ्रेम को हम लोग non inertial frame of reference कह सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे फिर स्यूडो फोर्स का थोड़ा बहुत कंसेप्ट आता है, तो हम लोग फोर्स वाले लेक्चर में इस बात को फिर से डिस्कस करेंगे, स्यूडो फोर्स कहाँ से आता है। तो इसी यही कंसेप्ट जो है स्यूडो फोर्स को क्रिएट करता है। क्लियर है? चलिए, तो अब हम लोग आते हैं मोशन। जैसे मान लो कोई भी ऑब्जेक्ट है वो किस पाथ को फॉलो कर रहा होता है, किस पाथ पे वो ट्रेवल कर रहा होता है, इसके बेसिस पे, मतलब वो उसके चलने का पाथ कैसा है, इसके बेसिस पे हम लोग कुछ टाइप्स ऑफ मोशन को समझ लेते हैं। जैसे रैंडम, आपको पता ही कि रैंडमली, रैंडमली मतलब कोई डायरेक्शन फिक्स ना हो, कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन में कोई ऑब्जेक्ट ट्रेवल ना करे, तो रैंडम मोशन, ट्रांसलेटरी मोशन या ऐसे ट्रांसलेशनल मोशन भी आप कह सकते हैं। अगला रेक्टिलिनियर मोशन हो गया, रोटेशनल मोशन हो गया, ऑसिलेटरी मोशन हो गया। तो ये छोटे छोटे कुछ सब टाइप्स हो गए मोशन के। इसको कुछ कुछ हम लोग एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। ठीक है, जैसे रैंडम मोशन। रैंडम मोशन का मतलब होता है जब पार्टिकल का कोई डिफिनिट पाथ ना हो, रेंडमली पार्टिकल मूव कर रहा होता है, तो उस पार्टिकल के मोशन को हम लोग रैंडम मोशन कहते हैं। जैसे डस्ट पार्टिकल हवा में चल रही होती है, मूव कर रही होती है इधर उधर, कब किधर जाएगी कुछ पता नहीं, तो उसका मोशन रैंडम हो जाएगा। जैसे हनी भी है, मक्खियाँ वगैरह होती है, इंसेक्ट वगैरह होते हैं, वो कब किधर जाएगा कोई फिक्स नहीं होता है, तो इसके मोशन को हम लोग रैंडम मोशन कहते हैं। अगला ट्रांसलेटरी मोशन या ट्रांसलेशनल मोशन कह सकते हैं आप। तो जब भी कोई पार्टिकल किसी फिक्स पाथ में ट्रेवल कर रहा होता है और उस केस में उस पार्टिकल के जो आ, सारे पॉइंट्स होते हैं उसका डिस्प्लेसमेंट सेम होता है, तो उस पार्टिकल को हम लोग ट्रांसलेटरी मोशन में कहते हैं या ट्रांसलेशनल मोशन में कहते हैं। इसको ऐसे समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए एक रड है, ठीक है, एक रड का मान लीजिए थोड़ा थिकनेस होगा, इस ये जो रड है वो ढेर सारे पार्टिकल से मिलके बना होगा। मान लीजिए हमने इस रड में मान लीजिए तीन पार्टिकल डाल रखे हैं, तीन पार्टिकल को कंसीडर कर रखा है हमने इस रड का। अब मान लीजिए हमने इसे we velocity से मूव करवा दिया, तो एक सेकंड में मान लो अगर ये वाला पार्टिकल एक मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करता है और एक सेकंड में इसका नेक्स्ट पार्टिकल भी एक मीटर ही डिस्टेंस ट्रेवल करे, इसका जो दूसरा वाला तीसरा पार्टिकल है वो भी एक मीटर ही डिस्टेंस ट्रेवल करे। मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि ऑब्जेक्ट के जो सारे पार्टिकल है, ठीक है, वो अगर उनका डिस्प्लेसमेंट सेम होता है तो ऐसे मोशन को हम लोग ट्रांसलेटरी मोशन कहेंगे। तो आपके दिमाग में ये सवाल आएगा कि सर ऐसा थोड़े होता है कि एक पार्टिकल का एक जो पार्ट सॉरी एक ऑब्जेक्ट के जो डिफरेंट पार्टिकल होंगे उनकी वेलोसिटी अलग अलग होगी या या उनका डिस्प्लेसमेंट अलग अलग होगा। बिल्कुल होता है, हम आपको वो वाला मोशन भी दिखाएंगे, ठीक है, समझाएंगे कि उस तरह के मोशन में ये चीज़ें कैसे डिफ़र करती है, कि एक ही ऑब्जेक्ट के जो डिफरेंट पार्टिकल होते हैं उनका डिस्प्लेसमेंट कैसे डिफरेंट होता है। फिलहाल ये समझ लीजिए, जब किसी ऑब्जेक्ट का हर पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट सेम होगा तो हम लोग उसके मोशन को ट्रांसलेटरी मोशन कह सकते हैं, ठीक है। ये स्ट्रेट भी हो सकता है, कर्व भी हो सकता है। जब ऑब्जेक्ट का पाथ कर्व होगा तो उसको हम लोग कर्वलिनियर मोशन कह सकते हैं। जब ऑब्जेक्ट का पाथ स्ट्रेट होगा तो उसे हम लोग स्ट्रेट रेक्टिलिनियर मोशन कह सकते हैं, ठीक है। जब भी कोई पार्टिकल स्ट्रेट पाथ पे ट्रेवल करेगा तो उसका मोशन कैसा होगा, रेक्टिलिनियर मोशन होगा। ये चीज़ें क्लियर है, रेक्टिलिनियर मोशन कि जब भी कोई पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पाथ में ट्रेवल करेगा उसका मोशन रेक्टिलिनियर मोशन होगा। जैसे मान लो ट्रेन है, ट्रेन स्ट्रेट लाइन पाथ में स्ट्रेट ट्रैक पे चल ट्रेवल कर रही है तो उसका मोशन स्ट्रेट होगा। रेक्टिलिनियर मोशन को वन डी मोशन भी कहा जाता है, वन डायमेंशनल मोशन भी इसे हम लोग कहते हैं। आगे और समझेंगे कि वन डायमेंशनल मोशन क्या होता है। फिलहाल आपको ध्यान में रखना है कि रेक्टिलिनियर मोशन को वन डायमेंशनल मोशन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है रोटेशनल मोशन। रोटेशनल का मोशन मतलब रोटेट करने वाली चीज़ें। जैसे मान लीजिए particle revolve in a circle about the same axis, किसी फिक्स पॉइंट के अबाउट एक, जैसे कि आपका जो फैन हो रहा होता है उसका मोशन रोटेशनल होता है, ठीक है, सर्कुलर नहीं कह सकते। सर्कुलर में क्या होता है कि वो फिक्स एक्सिस के अबाउट कोई भी पार्टिकल मूव नहीं कर रहा होता है। लेकिन रोटेशनल मोशन में सर्कुलर रोटेशनल मोशन में कोई भी पार्टिकल सर्कुलर भले ही मूव कर रहा हो, लेकिन वो किसी फिक्स एक्सिस पे, अगर मान लो फैन से आप एक्सिल निकाल दोगे, जो उसका एक्सेल होता है वो निकाल दोगे, तो क्या वो गोल गोल घूमेगा? नहीं। तो गोल गोल घुमवाने के लिए उसे एक फिक्स एक्सिस के साथ अटैच करना ज़रूरी हो जाता है। तो रोटेशनल मोशन ऐसा होगा कि मूव करे तो सर्किल में, लेकिन किसके आ, किसी फिक्स पॉइंट के अबाउट। तो ऐसे मोशन को हम लोग रोटेशनल मोशन कहेंगे। क्लियर है? जैसे अर्थ का मोशन, अर्थ दो टाइप का मोशन करता है आपका, ठीक है, एक रोटेशनल भी करता है और एक आपका सर्कुलर भी करता है। सर्कुलर तो नहीं कहते हैं उसे, एलिप्टिकल कहते हैं, ठीक है, रोटेशनल। तो रोटेशनल का मतलब होता है कि जैसे जब वो सन के अराउंड मूव करता है, वैसे एलिप्टिकल होता है, लेकिन सन के अराउंड मूव करने के लिए, सॉरी सन के अराउंड जो मूव करता है वो आपका इलिप्टिकल होता है। इलिप्टिकल मतलब कह सकते हैं आपका रिवोल्यूशन, हाँ वो कह सकते हैं रिवोल्यूशन, वो रिवोल् होता है ना सर, सन के अराउंड रिवोल्यूशन। और अर्थ का जो अपने एक्सिस पे मोशन होता है उसे हम लोग रोटेशन कहते हैं, क्योंकि वो अपने एक्सिस पे के अबाउट मूव कर रहा होता है।
जैसे अर्थ का अपने एक्सिस के अबाउट जो मोशन होगा उस मोशन को हम लोग कहेंगे रोटेशनल मोशन। 24 आवर वाला इस मोशन को हम लोग कहेंगे रोटेशनल मोशन। और ठीक है, और सन के अराउंड जो मूव कर रहा होता है उसको हम लोग रिवोल्यूशन कहते हैं, चक्कर काटना रिवोल्यूशन होता है। जैसे पुली घूमती है, पुली आपने देखा होगा, नहीं कुआँ वाला होता है ना, कुएँ के पास रस्सी बंधी हुई रहती है मेटल की या लकड़ी की, तो वो पुली का मोशन कैसा होगा, फिक्स एक्सिस के अबाउट, उसको हम लोग कहेंगे रोटेशनल मोशन। ऑसिलेटरी मोशन तो आपने देखा भी होगा, ठीक है, किसी फिक्स के अबाउट जो टू एंड फ्रो होता है आगे पीछे टाइप का, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं ऑसिलेटरी मोशन। जैसे मान लो ये एक फिक्स बॉब हमने मान लो यहाँ पे लटका रखा है और इसको मान लो ऐसे हमने छोड़ कर दिया, ठीक है, तो इसके बाद ये ऐसे ऐसे होते रहेगा, नहीं किसी फिक्स पॉइंट के अबाउट आगे पीछे करते रहेगा, तो ऐसे मोशन को हम लोग कहेंगे ऑसिलेटरी मोशन, ठीक है, जो पीरियोडिक भी हो सकता है, वाइब्रेटरी भी हो सकता है। जैसे पेंडुलम, घड़ी का जो पेंडुलम होता है वो ऑसिलेटरी होता है। स्ट्रिंग गिटार का, गिटार का स्ट्रिंग जो होगा वो वाइब्रेटरी मोशन करेगा, ठीक है, तो ये होता है ऑसिलेटरी मोशन आपका। तो बस ये थोड़ा बहुत ओवरव्यू है, आपको ऐसे समझना कुछ और है इस चैप्टर में। हम लोग टाइप्स ऑफ मोशन को दूसरे तरह से समझेंगे, यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म वाले टाइप का। तो ये तो बस थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन हुआ कि हमने आपको समझाया कि मोशन कैसे कैसे हमारे आसपास होते रहते हैं, ऑब्जेक्ट का मोशन कैसा कैसा हो सकता है। तो अगर हम लोग डायरेक्शन की बेसिस पे बात करें तो जैसे हमने आपको बताया था कि अगर वो स्ट्रेट लाइन पाथ में ट्रेवल कर रहा होगा तो उसका डायरेक्शन मोशन जो होगा, डायरेक्शन ऑफ मोशन होगा वन डायमेंशनल, इसलिए हम लोग उसको कहते हैं one D motion, one dimensional motion. जब पार्टिकल का पाथ स्ट्रेट होगा, वो स्ट्रेट पाथ के अलॉन्ग मूव कर रहा होगा, तो उसको हम लोग वन डी मोशन या वन डायमेंशनल मोशन कहेंगे। जैसे ट्रेन स्ट्रेट ट्रैक या स्ट्रेट लाइन के अबाउट मूव कर रहा होता है, ठीक है। उसके बाद टू डायमेंशनल मोशन की बात करें, जैसे मान लीजिए आप जब रोड पे, रोड मतलब एक सरफेस है, एक प्लेन है, नहीं, उस पर जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं तो गाड़ी मान लो आप लेफ्ट राइट कभी टर्न वगैरह लेते हैं तो उसका जो मोशन होगा वो कहलाएगा मोशन इन अ प्लेन। आप किसी सरफेस पे जब मोशन कर रहे होते हैं, लेफ्ट राइट वगैरह चल रहे होते हैं, जैसे मान लीजिए आप सीधा जब गाड़ी पे जा, गाड़ी से आप बाइक को एकदम स्ट्रेट में चला रहे हैं, उस वक्त उसका मोशन क्या होगा, स्ट्रेट लाइन वाला होगा, तो वन डी मोशन होगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, थोड़ा बहुत टर्न तो लेना ही पड़ता है लेफ्ट राइट टाइप का। तो हम लोग ये प्लेन को कवर कर लेते हैं, एक, एक प्लेन एक सरफेस को कवर कर लेते हैं, इसलिए इसके मोशन को हम लोग टू डायमेंशनल मोशन कहते हैं, क्योंकि इसमें दो एक्सिस इन्वॉल्व हो जाता है, एक्स एंड वाई टाइप का, ठीक है। और थ्री डायमेंशनल मोशन की बात करें कि जब मान लो कभी बाइक से आप जा रहे हैं, left right left right turn ले रहे हो और भगवान ना करे आपने अचानक सा ब्रेक मारा और गाड़ी उछल के ऊपर चला गया, होता भी है ना जब ब्रेक वगैरह लगती है, एक्सीडेंट वगैरह होता है, तो ये सब सारी चीज़ें होती है, आपके साथ नहीं होगी। लेकिन ऐसा वाला जो मोशन होगा जब मान लो तीसरा एक्सिस भी इन्वॉल्व हो जाए, जैसे सरफेस में दो एक्सिस है एक्स वाई और तीसरा एक एक्सिस होगा जेड, सरफेस के परपेंडिकुलर ऊपर वाला, जिसको हम लोग स्पेस कहते हैं, इसलिए थ्री डायमेंशनल मोशन को मोशन इन अ स्पेस भी कह सकते हैं, ठीक है। और अगर एक्सीडेंट अच्छा खासा रहा तो फिर आप स्पेस का मतलब ये हो गया कि दुनिया से बाहर भी चले जा सकते हैं।
तो गाड़ी सावधानी से चलाएं, लेफ्ट राइट ज़्यादा ना करें, नहीं तो फिर आपको आपका मोशन थ्री डायमेंशनल टाइप का हो सकता है। जैसे दूसरा example birds flying in the air, वो क्या होता है कि वो जैसे हवा में उड़ रही होती है, तो ये मत सोचना है कि सिर्फ स्पेस में ही चल रहा है, तो स्पेस में वो लेफ्ट राइट टर्न भी ले रहा होता है, तो तीनों चीज़ें वो कवर कर रही होती है। तो इसी तरह के मोशन को हम लोग थ्री डी मोशन भी कह सकते हैं, थर्ड डायमेंशनल मोशन या थ्री डायमेंशनल मोशन कहते हैं। जब आप स्पेस में चल रहे होते हैं, दौड़ रहे होते हैं, उछल कूद रहे, जैसे कि मान लो कोई आदमी उछल कूद रहा होता है, दौड़ दौड़ के चल रहा होता है, तो इसका मोशन थ्री डायमेंशनल होता है, ठीक है। तो ये रहे मोशन के कुछ सब टाइप, छोटे छोटे इंट्रोडक्शन, कितने टाइप के मोशन हमारे आसपास हो रहे होते हैं, और डायरेक्शन के बेसिस पे भी हमने मोशन को समझा कि वन डी, टू डी और थ्री डी मोशन क्या होता है, ठीक है। तो अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग अगले टॉपिक को डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो होगा डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट मोशन को समझने के लिए, ठीक है। मोशन, डिफरेंट टाइप के मोशन को समझने के लिए जो दो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, इस पे डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग स्पीड, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन इनको समझेंगे। तो धीरे धीरे ये टॉपिक हमारा कवर होगा। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए एकदम बारीकी से चीज़ों को समझना है, जिससे रिलेटेड अगर उसके रिलेटेड कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे भी आप पूछ सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी अपने क्वेश्चन को आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो इसको पढ़ते रहिए, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट, धन्यवाद।